लिच्छान आउटलोक सलोक सर्बकला परपूर प्रभ बिर्था जनन हार जाकाय सिम्रन उधरिय नानक तिस बलिहार प्रभू सारियां शक्तियां दे नाल पूरन है सर्बकला परपूर है ते सारे ही जीवां दे दुख जनन हार है बिर्था तो इते पाव है दुख दर्द ओ प्रभू जो सारियां शक्तियां दे नाल पूरन है सारियां दे दुख दर्दनू जनन वाला है जाकका है सिमरन उदरी है जिस प्रबूदा सिमरन कीते हैं विकारां तू बच सकीदा है नानक तिस बलिहार है नानक उस तो सदा ही सदके जाईए सुखमनी साहिब जी दी बानी दी ए पंदर मी अश्ट पदी ओस परमातमा दी सिफ्त सला दे नाल परपूर है अश्ट पदी तूटी गांडन हार गुपाल सर्व जीयां अपे प्रतपा उस परमातमा ने सनु जीवानु पैदा कीता है साड़ा ए फर्ज है कि असी अपने दिल दियां तारां उस परमातमा दे नाल चोड़ी रखिये परमाया दे प्रवा आवहेट मनुख दे दिल दियां तारां उस परमातमा दे नालों तूट जांदियां हन इस पंक्ती दे विच गुरु जी एही दस रहे हन कि तूटी गांडन हार गुपाल उ गुपाल परमातमा अपने नहों तुटी हुई जीवां दी दिल दी तार नो जोड़न दी समर्था रखदा है सर्व जीयां आपे प्रतपाल सारे जीवां दी पालना करनवाणा ओ आप है सगल की चिंता जिस्मन माहे उस प्रमात्मा दे मन दे विच सारे जीवां दे लई फिकर है तिस्ते बिर्था कोई ना है इस पंक्ति दे विच बिर्था दा अर्थ है खाली के जिस प्रमात्मा दे मन दे विच सारे जीवां दे ले कले मनुख दी गल नहीं सारे ही जीवां दे ले चिंता है उदे दर्तों कदे कोई खाली नहीं जानदा ते ओदे दर तो पाब कोई तार्मिक अस्थान नहीं है सारी स्रिष्टी ही उस प्रमात्मा दा दर है इनना पंक्तियानू डुंगाई दे विच जे असी समझिये ता अर्थ ए निकल दे हन की जेकर ओप्रमात्मा जीवनू पैदा करदा है ता ओदे प्रती फिकर करके उस जीवनू ओदे जीवन लेई लोड़ींदा सब कुछ प्रदान भी करता है रे मन मेरे सदा हर जाप अभनाशी प्रब अपे आप हे मेरे मन प्रमात्मा दी इस महिमानू जो पिशली पंक्ति दे विच गुरू साहिब ने सनु दस्ती है उनु पशान के सदा उस प्रबुनू जाप सदा ही उस दा जाप अपने मन दे विच कर अपने चेते दे विच रख ओ प्रबु नास रहत है अभनाशी है ते अपने जिहा उस सिर्फ आप ही है उदे बराबर्दा कोई भी नहीं है अपन किया कशू ना होए जे सो प्रानी लोचा है कोई जे कर कोई प्रानी सो वारी वी सोचे सो वारी तांग करे तांभी अपने जतन नाल कुछ करके वो कुछ हासल नहीं कर सकता अपने जतना दे नाल उदा कम कोई सिरे नहीं जड़ता ये सनु बहुत बड़ा अप लिखा हुंदा है कि असी अपने जतना दे नाल कुछ कर रहे हुने हैं क्योंकि जिननक सनु दिखता है, उदे हिसाब नालते सनु एही लग सकता है, जो कर रहा है, मैं कर रहा है। दमाग मेरा है, उदे बेच विचार भी मेरे ने, उन्हां विचारा दे, अमल करके जेकर मैं कुछ कर रहा है, ता उदे तो मिलना ड़ा फाल भी मेरा है इसा नो बहुत बटा पलिक है असी ए नहीं सोच दे के उस दमाग दे धले उदी जो नी है दमाग दी वो प्रमात्मा है दमाग नो बनाया प्रमात्मा ने है उदे अंदर सोचन दी शक्ती उस प्रमात्मा ने पैदा कीती है मनुख दे हथवस ने कि उध माग पैदा कर सके दमाग नू रच सके उधे विच सूचन दी शक्ती पैदा कर सके जदो असी इस गल नू समझ जाए ता असी एक गल नू मन्न दे ले तियार हो जानते हां इस गल नू मन्न आ भी सौखा हो जानदा है कि आपन किया कछु ना होए जेसा उपरानी लोच चैकोई तिस बिन नाही तेरह किश काम गत नानक जप एक हर नाम उस प्रमात्मा दे नाम तो बिना कोई भी चीज कोई भी शे तेरे असली कम दी नहीं है अपने जीवन दे विच असी हजारां चीजां दी वर्तों करते हैं शोटियां बडियां हजारां चीजां अप वो अपने थां दे हर चीज साड़े कम आउंदी है हर चीज दा अपना कोई ना कोई कार्ज हुंदा है असी उस चीज तो ओ कार्ज भसूल करते हैं पर जो सटा असली मकसद है इस दुनिया दे विच अपने आपनों स्थिर्ता दिले के जान दुखां सुखां तो उपर उठ जान दुखां उस मकसदनों कोई भी चीज पूरी नहीं कर सकती उस मकसद लई सिर्फ एक ही दुखां है ओ है प्रमातमादा नाम गत नानक जप एक हरना उस एक प्रभूदा नाम जपके गत हुंदी है अकल अंदी है सियानप अंदी है समझ आउधी है कि अपने आपनों उस स्थिर्ता वाड़े प्लेन ते किमे लेके जाना है रूप वंत होए नाही मो है प्रव की जोत सगल काट सो है बहुत ही वदिया मैसेज बहुत ही वदिया संदेश इना पंक्तियां देविच लुकिया होया है जेकर कोई सोना हो वेते ओ अपने सुहपन दा मान करना लगदा है हंकार करना लगदा है दुझे आनू एतर सौन लगदा है कि मैं ता सोना है तू सोना नहीं है जा तू मेरे ननों काट सोना है मैं तेरे ननों ज्यादा सोना है गुरू जी केंदे कि जेकर तुसी रूप वान्त हों जेकर तुसी सोने हो दुनियाभी मापत अंदे सावनाल ता इस गलदा मान ना करो क्योंके सारे ही सरीरां दे विच एक प्रभूदी जोद सशोबत है जो प्रमात्मा तेरे अंदर है उही प्रमात्मा सारे अंदर भी है सो तू अपने सुने हून दा मानना कर तनवंता होए क्या को गर्ब है जा सब किशितिस का दिया दर्ब है तनवंत होके तनवान होके मनुख की हंकार करता है जदो सारा तन्पदार्थ ते उस प्रमात्मा दा बक्षिया होया है किसे ना समझ जा नास तक इनसान नो जिकर असिये गल किये ता उदा जवाब हो सकता है कि मिहनत ते मैं करदा है कम ते मैं जन्दा है सारा दिन हड तोड के कम मैं करदा है तमाग मैं अपना वर्त दा हां तां कि ते जाके मैं एप ऐसा कमोना ता प्रमातमा कि मैं होया एप ऐसे नू मैंनू बक्षन वाड़ा एप तनपदार्थ जिड़े दा मैं मालक हां एप मैंनू प्रमातमा ने कि मैं बक्षया होया जद करता ते सब कोज मैं हां ता जवाव अप्छली अश्ट पदी दे बिच मौफ करना पिछली पदी दे बिच कर चुके हां कि सानु दिमाग भी उस पर मातमाने बखशिया है सानु सरीर भी सपर मातमाने बखशिया है जिन्नादा इस्तिमाल करकी असीत तान पदार्थ कमौने है मन लो मनुख ने कोई मशीन बना लई मशीन नू चलाओंदा मनुख है मशीन दू नहीं पता कि ओ मेनू चला रहा है कंप्यूटर है कंप्यूटर दे विच प्रोग्रामिंग करती के आ बटन नपनाया ता आ कम होना है मनुख बटन नप दा है ते कंप्यूटर ओदांदा कम करता है कंप्यूटर नू नहीं पता कि मनुख बटन नप रहा है तैदा मतलब ए ते नहीं कि कंप्यूटर ए सोच के बैठ जावे कि जो कुछ कर रहा है मैं ही कर रहा है कंप्यूटर दे विच बहुत कुछ आर्ट वर्क भी त्यार हुंदा है ड्रॉइंगां भी त्यार हुंदियाने तक कंप्यूटर ए त्यानी न कह सकता कि ए ड्रॉइंग ए आर्ट वर्क मैं त्यार कीता है उन्नू चला ते पिछे बैठा बंदा रहा इसे तरह ही कोई मिशीन भी है जिनु चला मनुखर है तो मिशीन ने थोड़ी कह सकती है कि मैं एच चीज पैदा कर रही है जिसका से दिवी ओ मिशीन होई सो इसकल नू समझी कि साटे पिछे साटे दमाग दे भी नी जो है उपर मात्मा है साटे अंदर विचार ओ पर दा है मुड जितो साटा वजया होया है सानू ओ दिमाग दे विच सोचन दी शक्ती सरीर दे वक वक अंगांदा वक वक टंग दे नल मुडन दा तोर तरीका जो है उस पर मात्मा ने बक्षया है इसे लिए असीपा में अपना दमाग वर्त दे हैं अपना सरीर वर्त के तानपदार्थ कमोने हैं पर फिर भी उस तानपदार्थ उस पर मात्मा दा बक्षया होया मन्या जावेगा क्योंकि साड़े स्रीर साड़े दमाग दी जिनन उसी वर्त के उतान पतारत कमोने उना दी नी उस परमात्मा ने रखी है अत सूरा जे कोव कहावै प्रभ की कलाव बिना कहातावै फिर तो सेम गल पर सूर में इनसान दे ले बलबान इनसान दे ले कि जेकर कोई मनुख अपने आपनों बड़ा सूरमा अखवावी तक गुरू जी केंदे कि उन्नों इस सूचना चाहिंदा है कि प्रमात्मा बलों बक्षी होई ताक्त तो बिना वो किद्दर दौड़ पाज सकदा है असी फिर कहांगे कि इते भी मनुख कह सकदा है कि चंगे पोजन मैं खानदा है कसरत मैं करदा है और फलाना नहीं करदा तो ताक्तवर भी नहीं है मैं ए सब कुझे करदा है ता मैं ताक्तवर है इते विचे प्रमात्मा दी कड़ा के थुआ गई तापाई जेडे पोजन तू शकदा है कि तू उन्ना पोजना नू पैदा कर सकदा है ठीक है तू कनक नू जमीन दे विच बीज सकदा है कि तू ए नरता आर्थ कर सकदा है कि उन्ने उगणा है जा नहीं जा चलो उग भी पैई उस उगे होए बूटे दे उपर बल्लियां लगणियां ने जा नहीं लगणियां की मनुख ए नरता आर्थ कर सकता है उन्हा बल्लियां दे विच दाने बनने याँ जा नहीं बनने ओ दाने पक्णे याँ जा नहीं पक्णे की मनुख ये निर्ता आर्त कर सकता है एसे परकार ही बाकी दे सारी पोजन पदार्थ ने फड़ा दे बूटेया उदिते फड़ लगना के नहीं लगना ये मनोख निर्तार्थ नहीं कर सकता दुजी गल जिस मूँ दे नाल असी खाना खाने यां जिस फेर उस खाने तो सानू तक्त मिल दिया है ओ मूँ सानू प्रमात्माने बक्षिया है ओ मूँ मनोख ने पैदा नहीं किता सो पाई अत्सूरा जे कोई कहावै प्रब की कला बिना कातावै उन्हों ए सोचना चाहिए जे को हुए बहे दातार ते सदेन हार जानना गावार फिर जे कर कोई मनोख काफी तना आड़ होवे ते दान पन करन लगे ते अपने आपनू दाता समझ बैठदा उन्हों लगदा कि देन हारता मैं ही हाँ गुरू जी केंदे उस मूरख नू उस प्रबू नू भी पचानना चाहिए जो उन्हों भी सब कुछ दे रहा है जिड़ा कि उगए बन रहा है जे कर ओ प्रबू तैनू ही ना देवे तू अगए कि थे की बन लमेंगा जिस गुरू पर साद तूटाएं हो रोग नानक सोजन सदा रोग हे नानक ओमनुख सदा रोग है नरुआ है जिसनू गुरू दी किरपादे नाल उदा होमाय दा रोग कटे आ गया जिस गुरू पर साद तूटाएं हो रोग गुरू दी किरपादे नाल जिस्दा होमाय रोग कटे आ गया ओमनुख सदा ही नरुआ है जयो मंदर को थामाय थम्मन त्यो गुरू का शब्द मन है अस थम्मन मंदर तो पावे थे मंदर भी ले सकदे हां कर भी ले सकदे हां जा कोई भी इमार्त असी ले सकदे हां जिमे के इमार्त नू थम सहारा दिंदे हन उमे ही साड़े मन नू गुरूदा शव्द सहारा दिंदा है जो पाखान नाब चड़तर है प्राणी गुर चर्न लगत निस्तर है पाखान तो पाब पत्थर पत्थर नो जेकर असी पाणी देविच सुट देए उतर नहीं सकदा और डुब जाएगा पर जेकर उसे पत्थर नो असी किष्टी देविच रख देए ता ओ पत्थर डुबेगा नहीं हो तर जाएगा मनुख भी उस पत्थर वरगा ही है जेकर ते मनुख नू गुरू रूप किष्टी मिल जाए ता उस किष्टी ते सवार हो के मनुख संसार समुंदर दे विच डुबणों बच जानदा है संसार समुंदर तो पार लंग जानदा है गुरू तो बिना संसार समुंदर दे विच डुब जानदा है जो अंदकार दीपक परगास गुर दर्शन देख मन होए विगास जमेह नेरे देविच दीबा वाल ले ये ते चनन हो जन्दा है तिमेही गुरूदा दीदार करके गुरूदा दर्शन करके मन देविच खड़ाओ पैदा हो जन्दा है जो महा उद्यान महे मार्ग पाबाए ते उसादू संग मिल जोत परगटाबाए जिस परकार के किसे बड़े जंगल देविच असी पठके होई ते पठके होयानू रा लब पे तब बड़ा सकून मिलदा है मननू शान्ती आजान्दी है उसे परकार ही जदू सादू आंदी संगत देविच पैठते हैं मन देविच उस अकाल पुर्खदी जोत जग पैंदी है जोत प्रगट हो जान्दी है ता उन्ना ही सकून मिलदा है जिन्ना पठके होई नू राल बनते मिलदा होई भलकि मैं कहूंगा कि उस तों भी वत सकून मिलदा है क्योंकि जदू मनुख पठके होंदा है जंगल देविच तो उन्नू पताते होंदा है कटो कट की उओ पठके होया है पर संसार्ध रूप जंगल दे विच माया दा बन्नेा होया मनुख पटक या हुंदा है उनुप पता भी नहीं हुंदा कि ओपटक चुकिया तै उस जंगल दे विच ओह होर गेरा तुरे आ जन्दा है पाव कि ओधी जो पटकना है ओवद ही रही हुंदी है उत्वे जेकरोदे मन दे विच प्रमातमादी जोत प्रगट हो जावे तो उनु बहुत सुकून मिलता है उनु पता चले जानता कि उपट क्या होया सी तो उत्ही पटकना होर भी वदनी सी उन्हे इस माया रूपी संसार समंधर संसार जंगल दे विच होर भी ज्यादा गेर ही चलिया जाना सी जित्तों निकलना होर भी ज्यादा उखा हो जाना सी तो अनू होर भी ज्यादा सकून मिलता है के एक ते पठके होए नू रा मिल गया दूचा ओं होर पठकन तों बाच गया तिन संतन की बाच्छो तूर नानक की हर लोच्चा पूर मैं उना संतन दे चरना दी तूर मंगदा हैं जिना दी संगत देविच जाके साड़े अंदर प्रमात्मा दी जोत प्रगट हुंदी है हे प्रभू नानक दी एक खाह शुरी कर मन मूरख काहे बिललाईये पुर्भ लिखे का लिखे आपाईये हे मूरख मन कोई भी दुख मिलनते विलकदा क्याँ है पिछले बीचे दा फल खाना ही पैंदा है अज जेकर तूसी कोई चीज ले लेंदे हो ते ए समझ लो कि तूसी कुछ बीज दिता है उचीज तूहाँ नू वर्तों दे विच आउंदी है तूसी नू वर्त दे हूँ ता समझ लो कि उस बीजे होई दा फाल तूसी खा रहें कल नू ओचीज तू अटे कोड नहीं रेंदी ता ए भी मनना ज़रूरी है कि जो भी इस संसार दे विच बढ़िया है जो भी सानू मिलेया है उन्हें खुसना भी है उन्हें खत्म भी होना है उन्हें नश्ट भी होना है सो जिमें बीजे होई रोखतों फाल मिलने निश्चत ने उससे परकार ही उस रोखता नश्ट होना भी निश्चत है साथी समस्या एए है कि सुख वालियां निश्च तामा जो हन उना नूते असी खिडे मत्थे सविकार कर लेंदे हन पर दुख वालियां जो निश्च तामा हन उना तो असी कन्नी कतराओं दे हन असी चौने या कि सुख सुख ते सनू मिली जान दुख ना मिलन एपो लजानेया कि सुख ते दुख एक ही सिक्के दे दो पैलू ने जे असियों सिक्का अपने कुल रखना है ता असी कला सुख नहीं रख सकते दुख भी नाल ही आउग दुख सुख प्रावदेवन हार एक दुख ते सुख सन्मू वक्षन बाला परमातमा है अवर दियाग तुँ तिसै चता इन्हा दुखा सुखा दे वच अपने आपनू जे सथिर रखना है तब वक्की दे आसरे शट के उस परमातमानू अपने चेत्य दे वच रख जो कश करा है सोई सुख मान पूला काहे फिरे अजान हे मूरक हे अंजान क्यों पुलिया फिर्दा है जो कुछ प्रभू करता है उन्नू सुख ही समझ उधी रजा दे विच राजी रहे कौन बस्त आई तेरा संग लप्ट रहे और अस लूबी पतंग मनुख नू लूबी पतंग कै के गुरू जी पकार दे हन की तुम आया दे स्वाद विच मस्त हो रहा है इस सारियां ही चीजां जिनना दे नाल तुम अज लिप्टेया होया है मैंनू ए दस कि इना दे विचों केड़ी चीज तेरे नाल आई सी ज़द तुम इस जग्त दे विच आया सै राम नाम जब हिर्दे माहे नानक पत सेती कर जाहे इस करके पाई बकी दे ख्याल छड़ो बकी दे चंजट छड़ो अपने हिर्दे दे विच उस प्रबूदा नाम जपो इसे तरह इस ज़द दे नाल पर लोग वाले कर विच जामेगा जिस वकर को लैन तुम आया राम नाम संतन कर पाया हे बाई जिड़ा सोदा खरीदन वास्ते तु जगत विच आया है ओ राम नाम प्रमातमादा नाम संतन कर विच मिलता है इसलई तज अभिमान लेहो मन मोल अपने मन दे वटे प्रमातमादा नाम लेले ते अपना हंकार छड़ दे राम नाम हिर्दे महतोल प्रमातमादा नाम लेके अपने हिर्दे दे विच पर्क लाद खेप संतन संग चाल अवर ते आग पिखेया जंजाल संतन दे संग तुर ते राम नाम दा एसवदा लदले बकी दे सारे माया दे जंजाल माया दे तंदे छट दे जे जहा करेंगा तन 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 कहै सब कोई मुख उजल हर दर्गा सोई हर मुनुख तेनु तन तन कहेगा तेरी शुबा करेगा तेरी छावाशे करेगा प्रबूदी दर्गा ते भी तेरा मुख उजला होवेगा एह वपार विरला वपार है नानक ताका सद बलहार है पर एह वपार कोई विरला बंदा करता है ते जो भी करता है नानक जहे वपारी तो सद के जाएं चर्ण साद के तोए तोए पीयो अर्प साद को अपना जीयो है पाई साद जना दे चर्ण तो तोगे पीयो साद जन तो अपनी जिन्दवी वार दे चर्ण तोगे पीना एक किसम दा मुहावरा है सच्ची मुच्ची सरीर कता ओरते तुसी उना दे पैर तोगे ओ मैल वाला पाणी नहीं पीना अपने आपनू अर्पत कर देना उना दे के ते ऐसे परकार ही साद की तूर करो इशनान साद उपर जाईया कुरवान जो कुर्मुख मनुख है उदे चर्ण दी तूर दे विच इशनान कर उदे चरना दी तूड उदे वलों दितियां गईयां सिख्यामा आने उना दे विच अपने मननू इशनान करवोना है जिस रा तो ओ लग गए उस रा दी मिट्टी चक के अपने चेरे ते नहीं मलनी ए अफसोस दी गल है के पार्त देश दे विच लोग इनना संदेशानू समझ ही नहीं पाई तोहान नू गुर्म खांदे पैर तो ओके उस मेल वाले पाणी नू पीनदे होए मनोख बहुत मिल जानगी पर उना दे अग्गे अपने आपनू समर्पत करदे अपने माननू उना दे चर्ना दे विच रखदे की एदे विच अपनियां सिख्यामा पर देओ अचे हे लोग बहुत काट मिल नगी पहली कालते अज दे जमाने दे विच सई मैने आ दे विच सादू लपना भी बहुत अग्ख है जे कर कोई जिहा होवेगी ता जितों दे वो लंग जाए उस रातों उदियां पैडा दे विच जो मिटी चक दे इंसान तो अनू बहुत मिल जानगी उदे वलों विद्धियां हुनियां सिख्यामा अपने मन दे विच वसाओ दे दे उना दे अमल कर दे इंसान बहुत ही कट मिलनगी इस जग्त दे गुरू सहबान ने बड़ी वड़ी बक्षश कीती है के सानू अज दे जमाने दे विच संसार दे विच कोई साद लबन दी लोड नहीं कोई गुर्मख मनुख लबन दी लोड नहीं इलाही गुरू सानू थाप के गए हन गुरू जी शिरी गुरू करंथ साहब जी दे रूप दे विच साटे कोड़े परतक रूप दे विच गुरू मौजूद है जिननू सानू लबना नहीं पैंता हर पेंड दे विच कई कई गुर्दवारे बढ़े हन उत्थे सानू मिल साटे फोनना दे विच गुरू साहब मौजूद है गुरू दियां सिख्यामान उसे अपने फोन तों भी ग्रैन कर सकते हैं ते एक गुरू ऐसा है एक गलतान नहीं हो सकता एक दुनियावी लालचा दे विच नहीं आ सकता जमाना पामे कोई भी होवे साटा गुरू जयों त्याउं ही रहेगा एक बहुत बड़ी बक्षष गुरू सहिवाना ने साटे ते किती है और साद सेवा बड़ पाकी पाई यह साद संग हर कीर्तन गाई आई संता दी सेवा बड़े पा गानर मिल दी हैं संता दी संकत दे विच वी न समध हर कीर्तन गाया inaugat i da हर गुन गाय अमरत रास चाख्खाएं sentiments जान सन्नु अनेक का आकड़ां तों बचा लेंते हैं। इत्थे भी साठे दुनियावी जीवन दे विच आउन वालियां आकड़ां दी गल नई हो रही, साथे आत्मक जीवन दे बिचाउन वालियां अउकड़ां दी कल हो रही है सनु आत्मक तौरते संत पुर्ष इनने ज्यादा मजबूत बना दिन दे हन के कोई भी अउकड सनु अउकड लग दी नहीं संत जन प्रभु दे गुनगा के नाम अमर्ददा स्वाद मान दे हन ओट गही संतां दर आया सर्ब सूख नानक दे पाया जिस मनुख ने संतां दी ओट गही उनना दा आसरा फड़ेया जो संतां दे दर दे आडिका ये नानक उन्हें सारे ही सुख प्रापत कर ले मिर्तक को जीवालन हार पुखे को देवत आधार प्रभु मिर्तक होए मनुखानू मुए होए बंदियानू जीवालन जोगा है मर्या होयानू भी जीवन बक्ष देंदा है ते पुखेयानू आसरा भी देंदा है पर मुख तौरते इथे आत्मक तौरते मरे हुए मनुखां दी गल हो रही है पर कई वार कोई जीव मौत दे मूँ विच्चों भी मुड़ाउदा है जिननों उस परमात्मा ने रखना है उननों रख ही लेंदा है एते उस कुद्रत दा उस परमात्मा दा ही निजम है के सरीर दे विच्चों एक वार जदू जान निकल गई दवारा नहीं पाई जा सकती अजिहा चम्तकार कदे भी नहीं हो सकता यह उस परमात्मा दा ही बनाया होया निजम है पर कई वार उस जान निकलन दे बहुत करीब जा चुकी हुंदी है ते मनुक जान चीव बच जान दा है बिलकुल मौत दे मूचों मुड़े आउंदा है जहे चम्तकार आम को जान देने उथे का ला जान दी है के जिन्नू परमात्मा ने रखना है उन्नू रख ही लहना है ते कई वार मनुक चंका पड़ा सुता प्यावी तुरजंद है जिन्नू नहीं रखना उन्नू नहीं रखना सर्ब निधान जाकी दृष्टी माहे पुर्व लिखे का लहना पाहे सारे ही खजाने उस मालक दी नजर वे जहन किन्नू की बख्षना है यो निर्तार्थ करीब एठा है पर जीव अपने पिछले कीते करमादा फाल पोग दे हन तुसी इस वीडियो नू सुन रहे हो तो आटी उमर पंद्रा साल बी साल भी हो सकती है पंजा साट सतर साल भी हो सकती है होन तक दी जिन्दगी दे बचे तुसी बहुत कुछ कीता है ते आज तुसी जिस किसे भी मकामते हो उस कीते क्राइदे अदारते ही हो जो तुसी नहीं किता ओदे कार्ण तुसी इत्थे नहीं हो जित्थे आज तुसी हो जो कुछ भी तुसी किता जो कुछ भी तुसी बीचेया उसे दाही फल है कि तुसी अज जिस मकामते मौजूद हो पर एगल नहीं पुलनी चाहें दी कि जो कुछ भी तुसी कीता उ करन दे लई प्रेरना तानू प्रमात्मा ने ही बक्षी सब के शतिसका उह करना जोग तिस बन दूसर होआना होग सब कुछ ही उस प्रबूदा है उस सब कुछ करन दे समरत्थ है उस तो बिना उदे वर्गा दूचा ना कदे कोई होया है ते ना ही कदे कोई होवेगा जप जन सदा सदा दिन रेन इस करके हे पाई दिन रात ते सदा ही उस प्रबूनू जप उनू याद कर सब ते उच निर्मल एह करनी सारियां ही करनी यां दे नालों उत्म ते उचि करनी है एहे कर किरपा जिसको नाम दिया नानक सोजन निर्मल थिया उस प्रमात्मा ने मिहर करके जिस मनुख नू अपना नाम बक्ष दिता हे नानक वो मनुख पुवित्तर हो जान्दा है जाका है मन गुर की प्रतीत तिस जन आवा है हर प्रवचीत जिस मनुख दे मन विच सत गुरु प्रती शर्दा बन गई उदे मन विच प्रभु भी टेक जान्दा है जेकर तो अड़ी गुरू दे प्रती शर्दा बन गई जेकर तो अड़ा गुरू दे नाड़ प्रेम पै गया तो अड़ा प्रमात्मा दे नाड़ भी प्रेम पै जाएगा पगत पगत सुनियां तहे लोए जाक का हिर्दा एक को होई गुरु दे नाल तो अड़ा प्रेम पहे गया उस्तो बद प्रमात्मा दे नाल तो अड़ा प्रेम पहे गया ओ एक प्रभू तो अड़े हिर्दे विच आवसदा है ते जीदे हिर्दे विच ओ एक प्रभू वसदा है सारे ही जग्त दे विच उन्नु पगत पगत आख़े है सच करने सच ताकी रहत उस मनुख दी जिंदगी ते जिंदगी दे असूल सच हो जान देने सदा थिर हो जान देने उस प्रभू दे नाल एक सुर्ता आले हो जान देने सच हिर्दे सत मुख कहत उधे हिर्दे विच भी सदा थिर रहनवाला प्रबु आवस्दा है ते उधे मुखतों भी प्रबु दा नाम ही उच्चरदा है सच्ची द्रिष्ट सच्चा आकार उधी द्रिष्टी उधी नजर सच्ची हो जान्दी है उस प्रभू दे रंग विच रंगी हो जान्दी है इसलिए इस सारा ही द्रिष्ट मान जग्त उन्नु उस प्रभू दा रूप लगदा है सच वर्ते सच्चा पासार उन्हों ओ प्रबू हर था मजूद दिस्दा है इस सारा खिलारा जो जग्त दा है उस प्रमातमा दा बनाया होया उन्हों नजर ओंदा है पार ब्रह्म जिन सच कर जाता नानक सोजन सच समाता जस मनुख ने अकाल पुर्ख नू सदा थिर रहन वाला समझेया उन्हों सच करके जानेया ओ मनुख उस सच दे विच उस प्रमातमा दे विच ही लीन हो जान्दा है सो इस्ते नाल ही सुखमनी साहव जी दी बानी दी पंदर में अश्ट पदी दी ब्याख्या दी समात्ती उन्दिय जी अज दी बानी दे विच उस प्रभू दी सिफ्त सला सान्नू पड़न नू मिली वड़े वदिया टंक दे नाल गुरू जी ने सान्नू साटी आम जंदगी दे वरतारे समझाई के किस परकार असी अपने रूप दा अपनी अमीरी दा अपने दान देन वाले सबा दा कोई मान नहीं करना क्योंके साटे तो इस सब कुछ उप्रमातमा करवा रहा है तानपदार्थ रूप सान्नू उस परमातमा दा ही बक्षया हुया है जड़े दिमाग नू जड़े सरीर नू वरत के असी अपना जीवन बतीत कर दे हां उद दिमाग सान्नू उस परमातमा ने बक्षया है इस करके उन्नु सदा ही अपने चेते दे विच रखिये अपने आपनु कदेवी वड़ा ना समझ बैठिये सदा ही उस प्रमातमा दे अदीन रहिये उन्नु अपने हिर्दे दे विच वसा के रखिये इसे संदेश दे नारही अजदी वीडियो दी समापती कर दे हां जी बलाओ फते वाहि गुर्जी का खाल सा वाहि गुर्जी की फते